कि दोस्तों नमस्कार मैं विकास आप देगर कसी इंडिया और दोस्तों दिल्ली से नहीं पूरे भारा से उट रही है और इस समय मेरे साथ मौजूद है कोई डॉक्टर साथ नहीं आया एंपूलेंस की टीम जो होती है वो साथ आई टी जो दोशी है उनका मैडेकल नहीं कैने अभी तक उनका मैडिकल नहीं हुआम उन्हें सीधा जेल भेजा गया उनका चालान कट चुका तो उन्हें अरेस्ट करके एक अरेस्ट किया गया एक तो कुछ भी केस होता तो पहले नंबर पकड़ते हैं पुलिस वाले तो रिमांड लेते हैं उनकी सब पूच्टाच करते हैं ऐसा कुछ नहीं हुआ मुझे लगता है वो बकील के द्वारा हाजिर हुए और उन्हें सीधा चालान काट पर उनका सीधा जेल में भेजा गया है और अभी जो मेडिकल होना था वो तो हात्रस में हुआ था उसकी रिपोर्ट हमें नहीं दिखाई गए हैं उन्होंने बोला था कि होस्पीटल वाले ही ही रखेंगे और जो जो भी है फाइल वगयरा कुछ भी नहीं मतलब हमें दिखाने के लिए तैयार नहींते हो डॉक्तर लोग बोलेते कि यह सब होस्पीटल के अंदर की जानकारी आप लोग को नहीं दे सकते हैं तो हाथसा हुआ था 14 सेप्टेंबर को और यहाथसा हुआ कैसे हुआ था थोड़ा सा बताएंगे मुझे एक्चली क्या है यह अपनी मम्मी के साथ मम्मी और बड़े भाई और यह दीदी घास लेने गई हुए थी खेत में तो वहां पर जैसे के घास उन्हें ले लग ती एक गटरी घास ले ली तो घर डालने गई हुए थी उनके ब पहले से ही साथ बैठे हुए थे तो यह घास इखटा कर रही थी पाने हमारे खेतों पानी का भरा होता ना वैसा ही था वहां पर दोनों साइट तो बाजरा के खेते किसी भी साइट से रोड नहीं दिखाई दे रहा था तो उन्हें दोपट्टा पकड़के उनका गले में द तीनों हड्डियां जो रीड की यह हड्डी होती है यहां से तो वह फ्रैक्चर तीनों हो चुके हैं और डॉक्टर्स बता रहे हैं इसमें सुधार ऐसे नहीं होगा इसका ऑपरेशन होगा ऑपरेशन भी रिस्की है बहुत जादा और उसके बाद वहां से उठाया था तो ग कि मलब तुमारी भेन वियोस पड़ी है वहां पे कुछ हो गया ऐसे बोला तो उन्होंने सोचा साप बाप ने काटा होगा तो वहां पे जाके देखा तो यह सब हो रखा था और उन्हें पहले तो उनकी मम्मी ढूंती हुए गई ती कि मनीशा किदर गई उन्हों पर उन्हो छापड़ों के हालत में पड़ी हुए थी और उन्होंने अपनी साडी का पल्लू वल्लू डाला और फिर जीजाच वो भाई हैं जो बड़े वाले वह आ गय तो तो वह पिदो समझ सकते किस तरीके की बरबर्टा जो है सकते किसी भाई के लिए कितना किसी बहाना आप समझ स ये अभी तमाम खबरों लिए आप देखते रहें, जस्टिस टीजी इंडिया